तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है crime tak में और थोड़ा सा आज फिर लेट हो गया क्योंकि ये जो टाइमिंग है ये थोड़ा सा <clears throat> बड़ा नेक टू नेक चलता है। एक घंटे के बाद मतलब करीब दो घंटे के बाद आपसे वारदात शुरू हो जाता है, उससे पहले पीसीआर साढ़े आठ बजे दिल्ली आज तक पर होता है। फिर नौ बजे भी आप लोगों से बात करने, जो भी बात करें उसकी तैयारी करके आनी होती है ताकि आपके सवालों का जवाब भी दे सकें और पता नहीं आप लोग क्या क्या सवाल पूछते हैं। लेकिन खैर आप लोग इतने मोहब्बत, इतना प्यार दे रहे हैं crime tak को, तो शुरुआत में ही सबसे पहले एक तो कि crime tak की जो तमाम हमारे अब तक लोग जुड़े हैं वो तो सभी उन सबका स्वागत ही है, दिल से उन सबका शुक्रिया भी। और जिन लोगों ने अभी तक crime tak सब्सक्राइब नहीं किया है आ, वो भी करें, फटाफट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से अपने कहें कि कराएं और हम लोगों का मिलने का इसी तरह से सिलसिला चलता रहे। दो तीन चीज़ें, एक तो ये कि <clears throat> आज आपने देखा होगा कि हमने जगह थोड़ी सी चेंज की है। कई दिन से लगातार आपसे बात कर रहा हूँ एक ही जगह पे खड़े होके, तो मैंने कहा एक तो उसकी वजह से चेंज कर लूँ, दूसरा आज टॉपिक ऐसा था कि मुझे लगा कि थोड़ा सा सुकून चाहिए। अब ये आप देख रहे हैं ये जो कमरा है यहाँ पे थोड़ा सा सुकून है और डिस्टर्बेंस नहीं होगा, क्योंकि मैं आज जो आपको बताने जा रहा हूँ और जो शेयर करने जा रहा हूँ उसके लिए थोड़ा सा सुकून भरा माहौल ज़रूरी था, ताकि चूँकि बात बहुत पुरानी है, करीब 22 साल पुरानी, तो 22 साल की वो तमाम चीज़ों को रिकॉल करना, याद करना और फिर उसकी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ों को आप तक पहुँचाना, उसके लिए थोड़ा सा कंसंट्रेशन की भी ज़रूरत थी। आज ऐसे ही हम लोग शाम को ऑफिस में बात कर रहे थे तो ये हुआ कि 9 बजे क्या करें, ऐसा नहीं खबरें बहुत सारी थी आ, लेकिन किस बारे में आपसे बात करें। फिर आप लोगों का लगातार एक ये भी आ रहा है कि कहानी सुनाइए, कहानी अलग अलग क्राइम की। तो फिर मुझे लगा कि मैं कुछ ऐसी चीज़ें जो मतलब मुझे आज भी भुला नहीं पाया हूँ जिसको, वो आपसे आज बात करता हूँ। तो <coughs> उसको लेके काफ़ी टीम के साथ भी बात हुई, हमारे जो कुलीग हैं अमित सिंह उनसे भी बात हुई, आसिम, दीपक, वर्णिका, ये सारे थे, इन लोगों से बात हुई। फिर हमने कहा कि क्या किया जाए, तो एक खबर जारी आज वारदात में, पहले मैं आपको वारदात का भी बता ही दूँ। वो आपने देखा होगा दो दिन से आ रहा सोशल मीडिया न्यूज़ चैनल पे भी कि इसराइल ने फ़लस्तीन के गाज़ा पट्टी इलाके में बमबारी की है, रॉकेट दागे हैं, उनके जो जेट फाइटर प्लेन है मिग, उससे भी उन्होंने बॉम्ब गिराए हैं। और उसकी वजह यह है कि हमास के कुछ आतंकवादियों ने उनके फ़ौज पे हमला किया था, तो उसका वो बदला ले रहे हैं। तो वो आसमान से बम बरस रहा है फ़लस्तीन पर, या पूरा वारदात में आप इसका लाइव फुटेज देखेंगे आप। तो वहीं से फिर क्लिक किया कि आसमान से प्लेन से बम बरसता है, लेकिन क्या कभी आपने खुद प्लेन को बम बनते हुए देखा है?
मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में तभी वहीं से ये ख़्याल फिर आगे बढ़ता है और ये ख़्याल सवाल बन के जब मन में आया तो फिर मैंने सोचना शुरू किया तो अचानक मुझे ये 22 साल पुराना किस्सा याद आया कि एक जहाज़ भी बम बन सकता है। और हिंदुस्तान के इतिहास में आज भी, मैं तो ये 22 साल से पहले का भी अगर ले लूँ 47 या उससे पहले, इससे बड़ा शायद हादसा नहीं हुआ है। जब प्लेन क्रैश किया था दो आसमान में, चरखी दादरी का इंसिडेंट है, आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा। दिल्ली से करीब पंचानवे किलोमीटर की दूरी पर ये इलाका है, हरियाणा में आता है चरखी दादरी। चरखी दादरी बहुत छोटा सा है, ये इसी प्लेन क्रैश की वजह से पॉपुलर हुआ था, लेकिन झज्जर एक इलाका है, झज्जर से थोड़ा सा आगे जाएंगे तो हम चरखी दादरी। दिल्ली से बाय रोड जाएंगे तो करीब दो ढाई घंटा लगता है, पंचानवे किलोमीटर का डिस्टेंस है। लेकिन अगर इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से प्लेन जब टेक ऑफ करता है तो उसको झज्जर पहुंचने में मुश्किल से सात आठ मिनट लगता है। तो ये 22 साल पुरानी 12 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे की बात है। तब मैं, ज़ाहिर सी बात है, ये आज तक तो ये 2000 में 24 घंटे का चैनल हुआ था, उससे पहले आधे घंटे का हुआ करता था। लेकिन तब मैं आज तक में नहीं था, मैं जनसत्ता, जो Hindi daily Indian Express group का जनसत्ता, जिसके संपादक प्रभात जोशी जी हुआ करते थे, और मैं बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि उनके साथ काम करने का मौका मिला। तो मैं जनसत्ता में था और शाम का वक्त था, और ये आपको जो डेट बताया 12 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे, तो मैं रिपोर्टिंग करके वापस आके अपनी कॉपी लिख रहा था और करीब ये सात सवा सात बजे का वक्त होगा। अखबार में ये होता है कि जनरली हम लोगों को नौ बजे छुट्टी मिल जाती है, आपने कॉपी लिख दी, उसके बाद फिर वो पेपर छपने जाता है, तो वो रिपोर्टर का काम जो होता है वो नौ तक ख़त्म हो जाता है। इवन अखबार में नाइट शिफ्ट जो होती है वो ग्यारह बजे तक की होती है, टीवी में तो पूरी रात की होती है। सात सवा सात बजे एक कॉल आता है ऑफिस में जनसत्ता के कि चरखी दादरी में एक प्लेन के गिरने की खबर है। तो पहले आता है कि हो सकता है कोई छोटा मोटा प्लेन गिर गया या फिर ये भी कि कोई कन्फ्यूज़न है, कुछ और गिरा हो या कुछ लोगों का वहम हो। तो उसके बाद मुझे कहा जाता है, मेरे boss Sushil Kumar Singh chief reporter थे, उन्होंने कहा कि चेक करो फटाफट। तो अब इसको चेक करने का जो बेसिक तरीका हम लोगों का वो ये है कि हम एयरपोर्ट पुलिस को फ़ोन करें। तो आईजीआई एयरपोर्ट पुलिस को फ़ोन किया, उनके पास कोई ख़बर ही नहीं थी। इत्तेफाक से एटीसी में एक मेरा जानने वाला था सोर्स। एटीसी का फुल फॉर्म जो होता है वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल। अब एटीसी क्या होता है, चलिए मैं पहले आपको यही बता देता हूँ कि जैसे ट्रैफिक पुलिस या ट्रैफिक का सारा संचालन आप ज़मीन पे देखते हैं, ये रेड लाइट है, ये ग्रीन लाइट है, ये आप राइट मुड़ेंगे, ये लेफ़्ट मुड़ेंगे, डूज डोंट्स ये सारे होते हैं। तो जो ज़मीन पे ट्रैफिक पुलिस काम करती है वही काम आसमान में एटीसी करता है, एयर ट्रैफिक कंट्रोल उसको कहते हैं। अब आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि आप किसी भी शहर में रहें, कहीं भी रहें, जब भी आप आसमान में देखेंगे अगर आप, तो प्लेन आपको हमेशा एक ही रूट से उड़ता हुआ दिखाई देगा, एक ही तरफ से जाता है और अगर उसके वापसी का है तो वो रूट भी फिक्स है। ये नहीं कि आसमान खुला पड़ा हुआ है तो एक प्लेन इधर से आ रहा है, एक इधर से, एक इधर से, एक इधर से, ऐसा कभी नहीं होता है। आप इसको आप अगर अभी तक आपने ध्यान नहीं दिया तो अब देखिएगा।
पर्टिकुलर रूट है उसी पे वो प्लेन जाएगा। अगर आप आपके घर के आसपास एयरपोर्ट है तो आप देखेंगे अगर इधर से वो जा रहा है तो उसकी वापसी का रास्ता कुछ और होगा, इधर से आएगा नहीं, बहुत कम होता है। कई बार लेकिन डाइवर्ट कर दिया जाता है। तो एयर ट्रैफिक कंट्रोल में आसमान खाली है, खुला हुआ है, लेकिन वहाँ पे भी एक कॉरिडोर होता है एयर ट्रैफिक का, मतलब एक प्लेन को इसी रूट पे उड़ना है, वो करीब 15, 20, 25 किलोमीटर भी आप रख लीजिए इस दायरे में, उससे ज़्यादा वो बाहर नहीं निकल सकता। तो उनकी भी लेन होती है और उस लेन को संचालित करता जो मेंटेनेंस जो पूरा मेंटेन करता है वो एयर ट्रैफिक कंट्रोल करता है। जो हर एयरपोर्ट के अपने पास देखा होगा एक सबसे जो ऊंची से ऊंचा टावर होता है और वो एक चरखी घूमती रहती है, तो उसके ज़रिए वो कंट्रोल करता है। तो फिर मुझे जब कहा गया तो मैंने एयर ट्रैफिक कंट्रोल को फ़ोन किया अपने सोर्स को, मैंने पूछा तो उसने कहा कि एक सऊदी एयरलाइंस यहाँ से उड़ी थी और उड़ने के छः मिनट के बाद ही उसका हमारा से एटीसी से संपर्क टूट गया। एटीसी से संपर्क टूटने का मतलब ये होता है कि एक प्लेन जब टेक ऑफ करती है या लैंड करती है, जब तक वो हवा में है तो वो किसी न किसी नियरेस्ट एटीसी के कांटेक्ट में रहती है। अगर दिल्ली से उड़ी तो उसके बाद जो भी एटीसी उसको कैच करेगा उस रूट में, मान लीजिए मुंबई है तो मुंबई एटीसी के संपर्क में आएगा, उससे पहले अगर वो बड़ौदा है तो उसके में। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि एक प्लेन बिना एटीसी के कांटेक्ट या संपर्क में रहे बिना अपनी मंजिल से उड़े और दूसरी जगह पहुंच जाए, हो ही नहीं सकता, क्योंकि वो हवा में बेशक है लेकिन उसको गाइड नीचे से किया जाता है, ज़मीन से। तो उसने कहा कि एक प्लेन यहाँ से उड़ा लेकिन उसके बाद आ, उसका संपर्क टूट गया। जब एटीसी ये कहे कि संपर्क टूट गया तो आप मान के चलिए 99.9 परसेंट कि उस प्लेन के साथ कुछ हो गया, क्योंकि संपर्क तभी टूटता है या तो प्लेन क्रैश हो चुका होता है या प्लेन का पूरा सिस्टम फेल हो जाता है, मतलब किसी ना किसी हादसे का शिकार हो जाए, वरना प्लेन का कभी भी एटीसी से कांटेक्ट या संपर्क टूटता नहीं है। तो एटीसी ने यह कहा था कि उसका संपर्क टूट गया है। अब चूँकि कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे रखी हुई थी, जैसे ये बात होती है तो हम लोगों को कहा जाता है कि तुम भागो, क्योंकि दूसरी तरफ खबर आ गई चरखी दादरी में कुछ आग का गोला दिखाई दिया, तो हम सब अपना अपना फोटोग्राफर के साथ तब मैं भागता हूँ। और उसमें 90 परसेंट दिल्ली के जर्नलिस्ट से क्या गलती हुई जिसमें मैं भी शामिल था, हम लोग चरखी दादरी के बजाय दादरी की तरफ भागने लगे। और दादरी जो है ये नोएडा और ग्रेटर नोएडा जो है, अभी जो ग्रेटर नोएडा का आप एक्सप्रेस वे देखते हैं इसके लेफ्ट साइड पे है, तो ये अपोजिट डायरेक्शन में। और चरखी दादरी जो है वो उधर जब हम उधर जाते हैं आपको चंडीगढ़ की तरफ दिल्ली से, तो वो अपोजिट डायरेक्शन में है। तो हम लोग सब निकले और जाहिर सी बात एक सारे रिपोर्टर एक दूसरे से संपर्क में भी थे उस ज़माने में, लेकिन मोबाइल यूज़ नहीं करते थे, बहुत ज़्यादा महंगा था और नया नया शायद आया था, पेजर पे मैसेज चल रहा था। तो हम सब जब दिल्ली और चंडीगढ़ हाईवे की तरफ मुड़ने लगे तब पता चला कि ये चरखी दादरी नहीं, इधर ग्रेटर नोएडा की तरफ, तो पता चला ये नहीं है, वो हरियाणा की तरफ है। फिर वापस गाड़ी मोड़ी और खैर तब तक हम लोग गए। और तो वहाँ जाके क्या हुआ वो बाद में बताता हूँ, पहले आपको कहा यहाँ की जो कहानी थी वो ये थी कि सऊदी एयरलाइंस का एक प्लेन जिसमें कुल दो सौ नवासी मुसाफिर थे और तेईस क्रू मेंबर थे, मतलब कुल मिलाकर तीन सौ बारह लोग थे। ये सऊदी एयरलाइंस की फ़्लाइट जो है दिल्ली से सऊदी अरब जा रही थी रियाद के लिए। टाइम पे ही उड़ी थी, छः बज के बत्तीस मिनट पे इसने आईजीआई से टेक ऑफ किया। करीब साढ़े पाँच घंटे के बाद इसको रियाद पहुंचना था। इधर ये प्लेन टेक ऑफ करता और उधर एक कजाक एयरवेज़ की प्लेन थी, जो कार्गो प्लेन, जिसमें चूँकि ये कजाक से सारा सामान दिल्ली आता है, वो हमेशा गर्म कपड़े आते हैं, स्वेटर, शॉल, ये वो सारी चीज़ें वो आती है। और सर्दी का मौसम था, बारह नवंबर को यह हादसा हुआ है, तो बारह नवंबर के दिन कजाक एयरलाइंस में सर्दी के सारा स्वेटर और ये लेकर वो लोग दिल्ली आ रहे थे। उसमें टोटल सत्ताईस लोग थे जो ये स्वेटर वेटर लेकर आ रहे थे और दस क्रू मेंबर थे, मतलब सैंतीस लोग कजाक एयरवेज़ में थे और उधर तीन सौ बारह लोग सऊदी एयरलाइंस में। तो दोनों प्लेन को मिला दें तो तीन सौ उनचास लोग थे, सैंतीस और तीन सौ बारह, तीन, तीन सौ उनचास लोग। तो सऊदी एयरलाइंस टेक ऑफ करता है छः बज के बत्तीस मिनट पे, छः बज के सैंतीस मिनट पे एटीसी से उसका संपर्क टूट जाता है। उससे पहले जब संपर्क टूटता है तो एटीसी को अचानक रडार पे दिखता है कि एक कजाक जो एयरलाइंस है वो भी आ रही है उसी रूट पे, वो टेक ऑफ करना, वो ये टेक ऑफ हुआ था, वो लैंडिंग के लिए आ रही थी। तो इधर से जब देखा जाता है कि दोनों एक ही रूट से आ रहे हैं, तो कजाक वालों को इंस्ट्रक्शन दिया जाता है एटीसी से कि आप अपनी हाइट जो है वो पंद्रह हज़ार से ऊपर रखना, जो हाइट थी, क्योंकि सऊदी एयरलाइंस ने टेक ऑफ किया तो जब आप टेक ऑफ करते हैं प्लेन तो आप धीरे धीरे ऊपर जाते हैं और जो लैंडिंग करता है वो धीरे धीरे नीचे आता है। लेकिन गलती से यहाँ चूँकि टेक ऑफ हो चुका था और वो लैंडिंग करने वाला था, लेकिन चरखी दादरी से भी दूरी थी, तो अभी उसने अपना हाइट छोड़ा नहीं था। तो उनको कहा जाता है कि फिफ्टीन थाउजेंड फीट आप से नीचे आओ। यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ गई कि कजाक एयरवेज़ का जो पायलट था उसकी अंग्रेज़ी बहुत कमज़ोर थी। एक तो बोलने में भी कमज़ोरी थी, थी दूसरा समझने में भी, उस वो इंग्लिश समझने में प्रॉब्लम थी उसको, तो वो एटीसी की बात समझ नहीं पा रहा। जब तक ये समझा पाते, और कोई दूसरा ज़रिया नहीं था एटीसी के ज़रिए आपको सिर्फ कंट्रोल करने का या मैसेज देने का, और टाइम कम था क्योंकि इधर टेक ऑफ में भी स्पीड पकड़ी थी और वो उधर से उतर रहा था उसकी भी स्पीड थी, दोनों हवा में। अब सऊदी एयरलाइंस फिफ्टीन थाउजेंड फीट तक पहुंच, क्योंकि सऊदी एयरलाइंस नीचे जा ही नहीं सकती थी, उसको हाइट ही लेनी थी क्योंकि वो टेक ऑफ किया है और वो हाइट करीब फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड तक उसको जाना था। लेकिन चूंकि आईजीआई से उड़ा और चरखी दादरी बिल्कुल पंचानवे किलोमीटर है, तो आप पंचानवे तक जाते जाते फिर आप हाइट लेना शुरू कर देते हैं। तो सऊदी एयरलाइंस को आप नीचे नहीं कर सकते थे, उसको आपको ऊपर ही रखना था। कजाक वाले को आपको दिया गया कि आप पंद्रह से ऊपर रखो। कजाक एयरलाइंस ने क्या किया कि चूँकि अभी सऊदी का हाइट कम था, उसने साढ़े चौदह हज़ार फीट ही रखा, बल्कि धीरे धीरे साढ़े चौदह से भी वो चौदह हज़ार हो गया। तो जब वो चौदह पे आए तो इधर से सऊदी एयरलाइंस भी फोर्टीन थाउजेंड फीट की हाइट पे उड़ा था। अंग्रेज़ी उसको समझ नहीं पाया पायलट, जब तक कुछ और बात होती कुछ मतलब नहीं, तेज़ी से स्पीड जो है वो करीब उस वक्त जो सऊदी एयरलाइंस की स्पीड थी जो इंक्वायरी रिपोर्ट में आई है एट हंड्रेड किलोमीटर प्रति आवर, मतलब आठ सौ किलोमीटर रफ्तार से वो उड़ रहा था प्लेन, और कजाक वाले की जो स्पीड थी वो करीब छः सौ थी। तो साढ़े चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई पे कजाक एयरवेज, इधर से साढ़े चौदह हज़ार के ही लगभग फीट पे, मतलब वो दस ग्यारह बारह करते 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 सऊदी, और दोनों एक साथ आ गए। हेड कोलिजन नहीं हुआ, लेकिन उनका जो पंखी था प्लेन का दोनों का, वो पंखी दोनों का एक दूसरे से टकराया। तो जैसे ही टकराता है प्लेन डिसबैलेंस हो जाता है। सऊदी एयरलाइंस के प्लेन में फिर पंखी की वजह से चूँकि वो टूट गया थोड़ा, इंजन में आग लग गई, उधर कजाक एयर में भी आग लग गई। लेकिन सऊदी एयरलाइंस के प्लेन में उतनी तरह से बुरी तरह से आग नहीं लगी थी, उसका वो टूटने की वजह से चूँकि उसमें बहुत सारे पैसेंजर थे, हेवी प्लेन था, वो बैलेंस खो जाता और उसके बाद वो सीधे ज़मीन की तरफ गिरना शुरू होता है। लेकिन कजाक एयरवेज़ में टक्कर होते ही आग लग चुकी थी और वो पूरे आसमान में आग के गोले में बदल चुका था देखते ही देखते, और धीरे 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 वो वो भी ज़मीन में गिरता है। तो वो आग का गोला चरखी दादरी और पूरे झज्जर और आसपास के लोगों में, चूँकि साढ़े चौदह हज़ार फीट की ऊंचाई काफ़ी होती है तो बहुत दूर तक आप देख सकते हैं। तो एक बहुत बड़ा आग का गोला, बहुत सारे लोगों को लगा था पता नहीं कुदरती आफत है क्या है, तो वो आग के गोले के रूप में नीचे गिरा और सऊदी एयरलाइंस में आग नहीं लगी थी तब तक वो वैसे ही गिरी। और दोनों चरखी दादरी के करीब 10 किलोमीटर के दायरे में इनका मलबा फैला था। ये तो कहानी का एक पार्ट हो गया। अब खबर मिलती है उसके बाद, मैं जैसा मैंने बताया कि पहले हम लोग दादरी की तरफ भाग रहे थे, अब चरखी दादरी की तरफ भागते हैं। तो करीब करीब इस अफरा तफरी के चक्कर में सवा सात बजे की बात थी, आठ बजे के आस, पौने आठ बजे के आसपास हम लोग निकले थे। रात वहाँ पहुँचते पहुँचते हम लोगों को करीब एक बज जाता। उसकी वजह ये थी कि जहाँ पे ये मलबा गिरा था वो मेन हाईवे और रोड से अंदर की तरफ खेत ही खेत था और 10 किलोमीटर दायरे में था। अब हमें नहीं मालूम था कि मेन कहाँ कहाँ कैसे हुआ, लेकिन हम पहुँचे एक बजे रात को। वहाँ गांव वाले थे जो भी, अंधेरा भी था। तो हमारी जो पहली गाड़ी रुकती है वो एक कच्ची सड़क के पास रुकती है। हम जा रहे थे, अचानक हमारे फोटोग्राफर रोहित थे उस वक्त, वो एक पेड़ के पास गाड़ी रुकवाता, मारुति वैन गाड़ी थी, हम लोग जा रहे थे। मारुति वैन के हेडलाइट से हमें वो पेड़ पे कुछ दिखा, क्योंकि लाइट ऐसे जा रही थी हेडलाइट की। तो हमने जब रोका तो पेड़ के ऊपर ब्रीफकेस टंगा हुआ था, एक दो तीन, मतलब वो ज़ाहिर से ऊपर से गिरा होगा, और उसी पेड़ पे दो तीन बॉडी टंगी हुई है। तो पहला देखते ही हम लोग तो बुरी तरह से सिहर गए। तो पता चला कि अब यहाँ से ये शुरू होता है मलबा बिखरने का। फिर हमने वहाँ पे जो भी उसने शूट वूट किया, मतलब स्टिल फ़ोटो खींचा, न्यूज़पेपर में थे हम लोग, इसलिए शूट होता नहीं था। उसके बाद फिर आगे बढ़े धीरे धीरे, फिर बाकी भी सारे रिपोर्टर इवन जो फॉरेन थे, अखबार बीबीसी है, वो सारे लोग वहाँ पहुँच चुके थे। रात दो तीन चार बजे तक हम यूँ भटकते रहे। एक वहाँ बड़ी बुरी चीज़ भी देखी कि गांव के बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जो जिनमें पता चला तो वो सामान लूटने के लिए पहुँच गए। फिर पुलिस को आके रोकना पड़ा, वो कोई बैग उठा के भाग रहा है, कोई कुछ भाग रहा है, और उनमें से बचने की तो किसी की चांस थी नहीं, उम्मीद था नहीं। तो धीरे धीरे उसके बाद हम लोग पूरी रात टहलते रहे और जिधर जाएं उधर लाशें, कहीं खेत में, कहीं वो, पर अंधेरा हो रहा था। <coughs> और तब ये भी नहीं था कि हमें एडवांटेज की मोबाइल में आजकल तो टॉर्च आता है, मोबाइल से जला लें, मोबाइल उस वक्त था नहीं। तो जो कैमरे की फ्लैश लाइट थी उसके ज़रिए, या कुछ लोग जो सिगरेट पीते हैं माचिस और लाइटर के ज़रिए, तो ये हम लोग सब जो जो था वो। और कई बार जब चलते थे हम लोग पैर के नीचे बहुत मुलायम मुलायम चीज़ टकराती थी, तो हम लोग को यही लगता था कि ये मट्टी है, खेत में खेती वेती की जगह है, ध्यान नहीं दिया। पर पूरी रात हम भटकते रहे। उसके बाद थक गए तो करीब एक जगह एक पगडंडी थी उसी खेत में, तो हम जितने दिल्ली से जर्नलिस्ट गए थे, अच्छा चूँकि सारे एक साथ जब आप काम करते हैं क्राइम बीट पे ही हो तो आप एक दूसरे को जानते हैं, दोस्ती होती है, तो उसमें कुछ सीनियर थे, कुछ साथ के थे, कुछ जूनियर थे, तो वो थक गए। फिर एक साथ सब बैठकर आठ दस लोग हम एक पगडंडी पे बात करें, तो बिल्कुल अंधेरा। उस वक्त तक ये भी हो गया था कि सबके कैमरे की लाइट वाइट भी ख़त्म हो चुकी थी। और अब ये था कि करना क्या है, वहाँ ये टीवी के जैसा लाइव है तो करना नहीं था, रिपोर्ट भेजनी है तो अब रिपोर्ट सुबह भेजेंगे, या तो किसी को फ़ोन करके लिखाएंगे या फैक्स करेंगे, जो भी स्क्रिप्ट होगी फ़ोटो भी भेजेंगे। तो हम सब बैठे हुए थे। अचानक जो सुबह की पहली रोशनी पड़ती है, आप यकीन मानिए वो ज़िंदगी में कभी सीन नहीं भूलूंगा कि वो जो पहली रोशनी पड़ती है, हम जितने एक साथ बैठे हुए थे एक साथ मतलब कांपते हुए खड़े हो जाते हैं, क्योंकि हम अच्छा उसमें से एक दो लोग सिगरेट पी रहे थे, तो वो सिगरेट जैसे होता है आप ऐसे बैठ के पीते हैं तो आप ऐसे ऐसे ऐश झाड़ते रहते हैं। हम जहाँ पे लाइन से बैठे हुए थे, जैसे मैं अभी यहाँ बैठा हुआ हूँ, और जब पहली रोशनी पड़ी तो हम सब क्या देखते हैं हमारे सामने किसी का सर पड़ा हुआ, किसी का हाथ पड़ा हुआ, किसी का पैर पड़ा हुआ, लाइन से एकदम बिखरा हुआ। और कई ने तो अनजाने में उसी पे वो सिगरेट पी के ऐश भी झाड़ रहे हैं और हमें एहसास नहीं। लेकिन जैसे ही देखा तो एक साथ सब खड़े हुए और पीछे की तरफ भागे, सिर्फ दहशत की वजह से। उसके बाद फिर जब सबके जूते पे नज़र पड़ी तो इसमें एक चीज़ आपको ये भी बताऊं कि तब जनसत्ता में नई नई नौकरी लगी थी, पैसे वैसे मिले थे, तो मुझे बड़ा शौक़ था प्यूमा का शूज़ ख़रीदने का। तो मैंने प्यूमा का जूता उससे जस्ट एक दिन पहले ख़रीदा था। ये बात है बारह नवंबर की, मैंने नहीं दस नवंबर को मैंने जूता ख़रीदा था। वो उस ज़माने में मेरे हिसाब से बहुत महंगा जूता था, हालांकि वो ग्यारह बारह सौ रुपये उस उस वक्त था, लेकिन काफ़ी मतलब अपनी ज़िंदगी का सबसे महंगा जूता ख़रीदा था। तो जब मैंने सुबह फिर उसके बाद अपने जूतों को देखा तो मेरे जूते के अंदर पूरा जूता नीचे से लाल हो रहा। ज़ाहिर सी बात मैं रात भर शायद बॉडी पे चला था, मांस के लोथड़े उसमें अटके हुए थे। तो मैं पूरा सिहर गया, जूता उतार कर फेंका, मोज़ा फेंका, और फिर बाकी हम दिन भर हम लोग वहाँ पैदल नंगे पैर रहे। शाम को फिर वहीं चरखी दादरी स्टेशन के पास से एक चप्पल ख़रीदा, तो वो पहन कर फिर चूँकि अगले एक दो दिन वहीं रहना था। लेकिन खैर जब सुबह हुई और सब शहर के उठ गए, उसके बाद जो काम शुरू होता, चूँकि रात का अंधेरे की वजह से राहत काम और कुछ था नहीं, और सबको पता था कि इसमें बचा कोई नहीं है। तो हमने क्या देखा कि जगह जगह पे पेड़ पे लाशें टंगी हुई हैं, उसको उतारा जा रहा है, बैग सामान लोगों के हैं। और सऊदी एयरलाइंस में जो टोटल 312 लोग थे, उन सारे की बॉडी, मतलब आप जैसे इमेजिन कीजिए कि कैसे कैसे आप सोच सकते हैं किसी की लाश के बारे में, वो सारी चीज़ें थी वहाँ पे। किसी का हाथ नहीं, किसी का पैर नहीं, किसी का सर नहीं, किसी का पेट बाहर, मतलब अजीब अजीब। लेकिन कज़ाक एयरवेज़ की जितनी बॉडी थी उस उसको देख के कुछ फील ही नहीं हो रहा था, इसलिए कि वो उसमें ऊपर ही आग लग गई। तो जो जहाँ पे सीट पे बैठा हुआ था उसी सीट बेल्ट के साथ वो जला हुआ बैठा हुआ था, तो उनकी बॉडी भी जो है वो सीट समेत नीचे गिरी हुई थी और सबके सीट बेल्ट लगे हुए थे, और जो बकल था वो चिपका हुआ था पेट से, क्योंकि बाकी लेदर था वो जल गया। लेकिन वो एकदम मट्टी के खिलौना टाइप लग रहे थे। मतलब वो सैंतीस लोग जो कज़ाक एयरवेज़ में थे उनमें से एक का भी कटा फटा कुछ नहीं था, वो सारे के सारे पूरे थे। लेकिन एकदम ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई काला जला हुआ मट्टी का आप ढांचा बना लीजिए, सांचा बोलिए या खिलौना टाइप का वो था। सऊदी एयरलाइंस की सारी बॉडियाँ बिखरी हुई थी और टुकड़ों में। तो फिर उसके बाद वो राहत काम शुरू होता है। बॉडी समेटने के लिए मैंने अपनी लाइफ में पहली बार देखा कि लोग उठा उठा कर रखते हैं। वहाँ पे जो मकान बनता है और सीमेंट बालू उठाने के लिए आप फावड़ा और वो यूज़ करते हैं, वहाँ पे वो यूज़ हो रहा था, क्योंकि छोटे छोटे किस टुकड़ों में थे तो अब कैसे कैसे उठाओ, तो वो ऐसे करके उठाते थे और एक साथ एक ट्रक और ट्रैक्टर, ट्रैक्टर था बल्कि, वो ट्रैक्टर में लादे जा रहे थे। तो मतलब आइडेंटिफिकेशन तो हो ही नहीं सकता था कि कौन किस किसका हाथ, ये किसका पैर है, ये किसकी शक्ल है, वो तो सवाल ही नहीं कि कोई आप पता भी कर सकते थे। वो सारा मिल गया था। इसीलिए उसमें बाद में जब वो हुआ कि चूँकि सऊदी एयरलाइंस का वो था और ज़्यादातर लोग रियाद जो जा रहे थे वो नौकरी पेशा नौकरी के लिए जा रहे थे, उसमें ज़्यादातर मुस्लिम थे, तो उन सब का सामूहिक एक तरह से वहाँ वहीं पे जो लोग लेके कौन अपना परिवार किसको ले जाता, जबकि वो मालूम है कि पहचानेंगे कैसे कि ये ए है, ये बी है, ये सी है। तो वहीं पे सामूहिक कब्र में दफनाया गया था।
उसके बाद उसमें से एक दो बड़ी अजीब सी कहानी आई थी। उस सऊदी एयरलाइंस की एक एयर होस्टेस थी, शायद मारिया नाम था उसका, मुंबई की थी, वो उसकी लास्ट फ़्लाइट थी। उसने असल में उसी वीक रिज़ाइन कर दिया था सऊदी एयरलाइंस से, और उसकी वजह ये थी कि उसकी सगाई हो गई थी, तो उस सगाई नहीं, उसकी सगाई होनी थी इस इंसिडेंट के नेक्स्ट वीक, तो लास्ट फ्लाइट थी। लेकिन चूँकि सऊदी एयरलाइंस का हेडक्वार्टर रियाद में है तो उसको अपने रिजिग्नेशन की सारी फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए रियाद जाना था। तो रियाद वालों ने बुलाया, बोला आओ यही हिसाब किताब कर लेते हैं एंड देन आप वापस लौट जाना। तो एज एन एयर होस्टेस वो उसकी लास्ट फ्लाइट थी, वो उस लास्ट फ्लाइट में जा रही थी और लास्ट फ्लाइट में मारी गई। उसकी फैमिली जब मुंबई से आई थी तो मुझे याद है मैं उन सबसे दिन भर, चूँकि उसको पूरा आइडेंटिफाई करने में ही लाशों को और बाकी चीज़ें करने में ही दो दिन थे, तो मैं उनकी फैमिली बेचारी वहाँ दो दिन थी, मैं उनसे लगातार बात कर रहा था, क्रिश्चियन फैमिली थी। तो उनका जो मैंने हाल देखा वो बयान नहीं कर सकता है। मतलब एक सोचिए कि अब उसकी लास्ट फ़्लाइट और वो ज़िंदगी की ही उसकी आखिरी फ़्लाइट हो गई। ये तो चरखी दादरी की थी। अब पूरी उसके बाद बहुत सारी चीज़ें हुई, इंक्वायरी हुई। दिल्ली हाई कोर्ट के एक जज हैं रमेश चंद्र लाहौती, उनकी निगरानी में एक ये इंक्वायरी बैठाई गई। तो उन्होंने अपनी रिपोर्ट में यही कहा कि ये पहले, हाँ इसमें एक चीज़ और था कि जब ये क्रैश हुआ तो पूरी दुनिया में हमारे एटीसी को बदनाम करने की कोशिश की गई कि भारत का एटीसी बड़ा लचर है, बहुत ही बैकवर्ड है, इनके कुछ जानकारी नहीं है, कुछ होता नहीं है। तो उसके लिए इंडियन गवर्नमेंट ने तब ये भी किया था कि दूसरी एजेंसियों को और वर्ल्ड के दूसरे कंट्री को कि आप आके इंक्वायरी कीजिए। तो जिसमें यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान, कज़ाक, सऊदी अरबिया, इनके एविएशन के एक्सपर्ट्स आए थे इंडिया और चरखी दादरी गए थे और उन्होंने पूरी इंक्वायरी की थी। और उन सबने, और उसके बाद अपनी एक जुडिशियल कमीशन जो बना लाहौर, जस्टिस लाहौटी के अंडर में, उन्होंने भी अपनी रिपोर्ट दी। तो सारी रिपोर्ट में ये था कि एटीसी की गड़बड़ी नहीं थी, गड़बड़ी थी उस कज़ाक एयरवेज़ के पायलट की जिसकी अंग्रेज़ी कमज़ोर थी और जो अंग्रेज़ी समझ नहीं पाया। सिर्फ भाषा ना समझने की वजह से यह हादसा हुआ। अगर वो जो हाइट थी फिफ्टीन थाउजेंड फीट वाली बात बार बार कहा जाता, अगर वो समझ जाता तो ये हादसा ना होता। और इसीलिए इसके बाद से बहुत सख्त रूल कर दिए गए कि जो भी पायलट और प्लेन के जो क्रू मेंबर है, इवन पायलट नहीं सिर्फ क्रू मेंबर के लिए भी, कि उनकी इंग्लिश न सिर्फ बोलने बल्कि समझने की भी, और ये नहीं कि सिर्फ अपने कंट्री या आस पड़ोस के, अलग अलग मुल्क में अलग अलग तरीके से बोली जाती है अंग्रेज़ी, प्रोनाउंसिएशन अलग होता है। तो उस उसकी भी बाकायदा क्लास और कोचिंग होती है कि आप अगर इंडिया में अंग्रेज़ी ऐसे बोलते हैं तो ब्रिटिश का टोन अलग होता है, अमेरिकन का अलग होता है, ऑस्ट्रेलियन का अलग होता है, रशियन का अलग होता है। तो वो बाकायदा क्लास और कोचिंग ये सारी चीज़ें होती है और तब जाके वो पायलट अप्रूव होता है। ये इस इंसिडेंट के बाद इसको सख्ती से लागू किया था। तो खैर उसके बाद ये पूरी एटीसी की बात हुई, लेकिन एटीसी में ऐसा कुछ निकला नहीं और एटीसी को क्लीन चिट दी गई। हालांकि इस रिपोर्ट में ये था कि एटीसी की कुछ सिस्टम, जैसे कि अगर एक आदमी नहीं समझ रहा तो कुछ सेकंड ऑप्शन होना चाहिए उस तक बात पहुंचाने की, वो चीज़ें हैं एविएशन में, हमारे पास तब नहीं थी, बाद में खैर उसको ठीक किया गया।
तो ये तो मतलब हाँ, इसमें दो तीन चीज़ें और, जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने प्यूमा का जूता फेंक दिया, ये हो गया। उसके बाद मैं दिल्ली लौटा, तीन दिन तक वहीं रहा था। इन तीन दिनों में मुझे अपने अंदर से, अपने पूरे जो भी कपड़ा पहनता था, एक छोटा मोटा वहाँ पे गेस्ट हाउस था, वहीं हम लोग ठहरते थे, तो ऐसा लगता था कि मांस जलने की जो बू आ रही है ना, वो मेरे बॉडी से आ रही है, मेरे कपड़ों से आ रही है। तो वो अजीब सी सेहरन होती थी। फिर मुझे लगा कि उस माहौल में हूँ, चूँकि कज़ाक एयरवेज़ में सारी बॉडी जली हुई थी, तो वो सारा अच्छा, जब हम लोग पहुँचे थे तब भी धुआं उठ ही रहा था और हम धुएँ के आसपास ही थे। तो जैसे शमशान में आप जाते हैं तो जो चिता जलती है और जिस तरीके की चीज़ें होती हैं, तो लगभग वैसा था। तो जब दिल्ली लौट कर आए तब भी वो स्मेल नहीं जा रहा था। काफ़ी वक्त लगा मुझे, और इस वजह से मैंने करीब एक दो तीन महीने तक मैंने नॉनवेज खाना छोड़ दिया था। मैं नॉनवेज बहुत खाता हूँ, लेकिन सिर्फ जब भी मैं नॉनवेज खाऊं तो मुझे चरखी दादरी याद आ जाती है, इसलिए उसको छोड़ दिया। बड़े मुश्किल से ये यादें उस वक्त निकली थीं, क्योंकि ये मेरी ज़िंदगी का इससे मेरी क्या, मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में किसी भी क्राइम रिपोर्टर में इससे ज़्यादा एक साथ तीन सौ उनचास लाशें आपके दस किलोमीटर के दायरे में फैली हों और आप उसके बीच में हों, तो वो हर एक मतलब देखने को नहीं मिलते, और ऊपर वाला ना करे कि ऐसा देखने को फिर कभी मिले। तो और ऐसी ऐसी जिसके बारे में मतलब उसी दिन से मुझे ये हो गया था कि ऐसी कौन सी लाश है जो मैंने नहीं देखी है। जिस तरीके की आप बात करेंगे वो सारी लाशें वहाँ पे थीं। तो वो हमेशा डराती हैं, चौंकाती हैं, सिहराती हैं। लेकिन दिल्ली आने के बाद फिर अचानक कुछ खबरें निकलनी शुरू हुई। एक अजीब देखिए खबर, अब तीन सौ उनचास लोग मरे, एक जिसकी आखिरी फ़्लाइट है और उसके बाद उसको प्लेन में ही नहीं जाना उसमें, वो भी मारी जाती है ज़िंदगी की। अब दूसरी एक कहानी है दिल्ली के ओखला में एक फैमिली रहता था, आमिर या नासिर, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, आमिर या नासिर उसका नाम था, और उसको जाना था रियाद नौकरी करने के लिए। बहुत ही छोटे मोटे अपना, बहुत ज़्यादा वो अमीर नहीं, गरीब आदमी, इसी तरह से पैसा जोड़ के और उसने किसी से करके वहाँ मजदूरी और यही सब कुछ करने जा रहा होगा वो। तो उसको वहाँ से वीज़ा वीज़ा मिल गया था और नौकरी किसी कंपनी के थ्रू, तो वो जा रहा था रियाद नौकरी करने के लिए, इसी सऊदी एयरलाइंस की इसी फ़्लाइट से, flight number seven six three, Saudi airlines का ये प्लेन का नंबर था सेवन सिक्स थ्री, बोइंग था ये। तो वो एयरपोर्ट पहुंचता है, उसकी पूरी फैमिली ओखला वाले बेचारा बच्चा घर से कमाने के लिए जा रहा है, वो उसको इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट छोड़ने जाती है। एयरपोर्ट में जाहिर सी बात है कि आप एक हद तक ही जा सकते हैं, उसके बाद जैसे ही आपने सिक्योरिटी चेक किया आप उसका अंदर आप बाहर नहीं आ सकते। तो वो अपना सारा कुछ करता है, जैसे ही अंदर जाता है सिक्योरिटी चेक हो जाता है। उसके बाद तब ये भी नहीं था कि आप अंदर से मोबाइल पे कॉल कर रहे हैं, बता रहे हैं ये है वो, तो मोबाइल हर हाथ में नहीं हुआ करता था उस वक्त, इनकमिंग आउटगोइंग का मिनट ही पच्चीस रुपये शायद हुआ करता था। तो वो अंदर चला गया, उसकी फैमिली वापस घर लौट आई।
अब वो वापस फैमिली घर लौटती है करीब साढ़े सात आठ बजे के आसपास। वापस जैसे ही घर आती है तो ओखला में तब तक बात हो, क्योंकि उस फ्लाइट में ज़्यादातर मैंने आपको बताया मुसलमान थे, वो सऊदी अरब नौकरी करने के लिए जाते थे बेचारे, और सारे मजदूर तबका और उसी टाइप के लोग थे। तो ओखला पहुंचते हैं तो तब तक ये बात फैल गई कि सऊदी एयरलाइंस का प्लेन गिर गया, क्योंकि ये बात सवा सात बजे हम लोगों तक थी और रेडियो वेडियो में आ चुका था, टीवी में भी तब तक उस वक्त ये जी न्यूज़ था, जी इंग्लिश करके है ना, एन डी टी वी हुआ करता था। तो तब तक ये खबर आ गई कि दिल्ली के पास एक प्लेन गिर गया और वो भी सऊदी एयरलाइंस का। तो ये ओखला के और भी कुछ फैमिली थे जिनके बच्चे उसी फ्लाइट में जा रहे थे। ये खबर सुनते वहाँ रोना पीटना शुरू हो जाता है, ये पूरी फैमिली वापस भागती है एयरपोर्ट, ताकि पता चले इन्फॉर्मेशन मिले क्या है कैसे है। अब ये जो आमिर या नासिर था, इसकी भी फैमिली घर पे पहुंची ही नहीं थी कि ये खबर आई और उसके बाद वो वापस। अब एयरपोर्ट के अंदर की कहानी सुनिए। ये लड़का एयरपोर्ट के अंदर जाता है, इसकी फैमिली इसको छोड़ के चली जाती है, ये जाता है वीज़ा और वो दिखाता है और बोर्डिंग पास ले रहा होता है। जब ये बोर्डिंग पास ले रहा होता है तो वहाँ पे एक लेडी बैठी थी सऊदी एयरलाइंस की, एम्प्लॉय थी इंडियन। वो उससे कहती है कि जो एक बंदा साइड में खड़ा हुआ था कि देखो तुम्हारा ये जो है ना वीज़ा, इस पर तुम कल भी जा सकते हो परसों भी जा सकते हो, ये अगर इसने कल ज्वाइन नहीं किया, उसका लास्ट डे था अगले दिन का, तो बोला कि इसका ये वीज़ा एक्सपायर कर जाएगा और इसकी नौकरी भी नहीं जाएगी और कुछ नहीं होगा, तो अगर तुम इंसानियत के नाते इसकी हेल्प कर सकते हो, और प्लेन में सीट नहीं था, तो उसने बोला सीट नहीं है, तुम अपनी अगर इसको सीट दे दो तुम्हारी मर्ज़ी शामिल है तो मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। और वो उसका गिड़गिड़ाने लगता है दूसरा वाला, वही मजदूर पेशा कि यार तू कल भी जा सकता है, परसों भी जा सकता, पंद्रह दिन बाद भी जा सकता, पर मैं अगर आज नहीं गया तो कल मेरी ज्वाइनिंग है। और उसकी ज्वाइनिंग के लेट इसलिए हुआ था कि वो बेचारा उतना पढ़ा लिखा नहीं था, जो उसके लेटर वेटर तो उसको किसी ने ब्रीफ ही नहीं किया था, तो टिकट कराया तो वेटिंग लिस्ट में था। अब वो आदमी कंफ्यूज हो जाता है जो आमिर नासिर की क्या करूँ, फिर उसे लगता है कि इसकी नौकरी चले जाएगी, दिल का अच्छा था, लेकिन उसे एक डर लगता है कि घर वाले कहेंगे कि तू बड़ा हीरो बन रहा, तू बड़ा वो कर रहा है, तेरे को इतने मुश्किल से भेज रहा हूँ, तूने अपने सीट टिकट दूसरे को दे दी। बट वो कहता है कि ठीक है। अच्छा, वो जो एम्प्लॉय बैठी हुई थी वो कहती है कि मैं तुमको अभी इसी वक्त कल के फ़्लाइट की वो दे देती हूँ, सऊदी एयरलाइंस डेली फ़्लाइट है, तो उसने उसको कल की उसी सेम टाइम की फ़्लाइट उसने बोला ये लो तुमको मैं अभी दे, और उसने उसको दे दिया, इसने अपनी टिकट सीट उसको दे दी। अब ये प्लेन में चढ़ा नहीं, उसके बाद ये रात को वापस घर आ रहा है। अब जब ये ओखला अपने घर पहुंचता है तो देखता है घर के बाहर ताला लगा हुआ है। अब वो परेशान, इधर फैमिली वाले एयरपोर्ट पहुंच चुके हैं, तो उनमें से फैमिली के जो है कुछ लोगों को बताया जाता है कि आप चरखी दादरी है वहाँ पे आप जाओ। तो एयरपोर्ट वाले अथॉरिटी ने कुछ इंतज़ाम किए थे बस वस के, जो ऐसे फैमिली थे उनको वहाँ तक ले जाने के लिए। तो इनकी फैमिली के कुछ बड़े लोग चले जाते हैं, बाकी जो औरतें और एक दो वो होते हैं उनको कहते हैं तुम लोग घर जाओ और घर पे रहो, सब नहीं जाएंगे चरखी दादरी। तो वो फैमिली वापस आती है ओखला में।
जब वो आती है तो ये दरवाजे पे जिस पे ताला लगा हुआ ये बैठा हुआ सीढ़ी पे, और जैसे ही वो फैमिली उसको देखती है, वो एक पहले तो एक साथ भूत भूत करके वापस पलटने लगते हैं। तब तक ये बोलता है अरे बुआ खाला मौसी जो भी हैं। फिर उन्हें अच्छा उनको ये कि ये तो उसको हम बैठा कर आए हैं, ये तो अंदर जा चुका है। अब उनकी हालत ख़राब, लेकिन फिर वो जब अपनी कहानी बताता है, फिर वहाँ पे जो वो लोग रोते हैं, जो सीन होता है, और ये सारे अखबारों में फ्रंट पेज स्टोरी थी। इससे दो मैसेज मिले थे, एक एक उसने अच्छाई किया जिसका उसको सिला मिला, उसकी जान बची, और दूसरा लेकिन आप देखिए अफसोसनाक, जिसके हिस्से में मौत नहीं थी, जिसको कहा जा रहा था कि सीट नहीं है, तू नहीं जा सकता, उसने गिड़गिड़ा के सारे जुगाड़ करके और उस बंदे की टिकट टिकट क्या उसके मौत जो है हिस्से की मौत अपने हिस्से में ले ली और वो मर गया। तो ये जो चीज़ें हैं मतलब भुलाई नहीं जाती। वो मुझे लगता है कि आज भी शायद वो आमिर या नासिर ओखला में होगा, और अगर crime tak के ज़रिए भी देख रहा हो तो मैं एक बार ज़रूर चाहूँगा, मैं के पता भी करूँगा कि एक बार उससे मिलूँ, हालाँकि बाईस साल हो गए तब उसकी उम्र शायद नौकरी के लिए जा रहा तब यंग ही था। लेकिन ये जो कहानी थी वो मैं कभी भूलूँगा नहीं। अच्छा, मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि इसके अलावा अपनी रिपोर्टिंग में ये पहला था, इसके अलावा मैंने दो प्लेन क्रैश की और रिपोर्टिंग की है, टोटल तीन। एक दूसरा जिसमें माधवराव सिंधिया सवार थे, कानपुर से एक सौ सैंतीस किलोमीटर दूर, और मैं इत्तेफाक से कानपुर में था। वो वो रिपोर्टिंग मुझे इत्तेफाक से इसलिए मिली कि मैं कानपुर में नियरेस्ट था स्पॉट के। और तीसरा मैंगलोर में जो 2010 में हुआ, जिसमें अभी डेढ़ सौ के करीब लोग मारे गए। पर माधवराव सिंधिया के प्लेन में माधवराव सिंधिया के अलावा चार जर्नलिस्ट, और उन चारों मेरे बहुत करीब जानने वाले, दो तो मेरे इसी दफ्तर के और एक इंडियन एक्सप्रेस, एक हिंदुस्तान हिंदुस्तान टाइम्स। तो ये दो प्लेन क्रैश और तो कुल मिला के चरखी दादरी और ये दो तीन प्लेन क्रैश मैंने अपनी ज़िंदगी में देखे, कवर किए। और उसके बाद असर ये है उसका कि मुझे दुनिया में आज भी अगर सबसे ज़्यादा किसी चीज़ से डर लगता है तो वो सिर्फ प्लेन में ट्रैवल करने से। मजबूरी में मैं प्लेन में बैठता हूँ, कोशिश करता हूँ कि अगर प्लान स्टोरी है, जल्दी नहीं चाहिए तो मैं ट्रेन में ट्रैवल करना प्रेफर करता हूँ। लेकिन मजबूर अब आपको जैसे मैंगलोर में प्लेन क्रैश हुआ, अब आप अगले दिन पहुँचेंगे तो क्या फ़ायदा, उसी दिन पहुँचना है, तो ऐसे में जाता हूँ। लेकिन जब तक मैं प्लेन के अंदर होता हूँ, आप यकीन मानिए, बस मुझे ये लगता है कि ये मेरा आखिरी सफ़र है। उसकी वजह यही है, ये तीन प्लेन क्रैश वो मेरे दिमाग में ऐसे बैठे हुए हैं। तो मैंगलोर और सिंधिया, सिंधिया की मतलब जैसे भी बताया ना कि किसके हिस्से की मौत की कहानी किसके हिस्से में आती है, सेम जो है ये माधवराव सिंधिया के केस में भी हुआ था।
कि कैसे किसके हिस्से में कहानी किसकी आई थी। माधवराव सिंधिया को असल में कानपुर में एक चुनावी रैली करनी थी और वो उसके लिए जा रहे थे। चार्टर्ड प्लेन था, उसमें दस लोग ही बैठ सकते थे, टोटल आठ लोग थे। माधवराव सिंधिया, पायलट को पायलट तीन, एक उनका सेक्रेटरी चार, और बाकी के जो चार लोग थे उसमें से एक रंजन झा, जो हमारे आज तक के बड़े सीनियर कांग्रेस बीट बीट कवर किया करते थे। 2000 में सब लोग जब आधे घंटे का आज तक शुरू हुआ था तब से। गोपाल बिस्त, जिनको हम लोग गोपाल दादा कहते हैं, बहुत सीनियर कैमरामैन वो थे, ये दो हमारे यहाँ के। संजीव सिन्हा, जो इंडियन एक्सप्रेस में जब मैं जनसत्ता में था और हम लोगों का दफ्तर एक ही होता है और इंडियन एक्सप्रेस और जनसत्ता एक ही ग्रुप का है, तो हम लोग एक साथ ही बैठते थे, तो वहाँ पे वो वो थे। और संजीव सिन्हा के बाद मैंने किसका एक और थे, हाँ, संजय, संजीव सिन्हा हो गए। वहाँ एक अंजू शर्मा थी जो हिंदुस्तान टाइम्स में थी, और अंजू शर्मा के साथ भी हम लोगों ने रिपोर्टिंग की थी। अंजू शर्मा बाद में फिर एमसीडी और ये सारी करने लगी थी, लेकिन अंजू और हम लोगों ने एक साथ काम किया है प्रिंट में। तो ये चार जर्नलिस्ट थे। तो ये हुआ कि माधवराव सिंधिया जा रहे हैं रैली कवर करने के लिए, तो हमारे उस वक्त बॉस उदय शंकर हुआ करते थे, जो अभी स्टार इंडिया के सीईओ हैं। तो उनको जब बताया रंजन झा जी ने रात को, अगले दिन की सुबह जाना है, माधवराव सिंधिया वो ले जा रहा कानपुर, ऐसे ही वो बोलते थे। तो बोले रैली में तुम जाके क्या करोगे, तुम नेताओं की रैली वैली छोड़ दो, ये सब हम आज तक भी नहीं दिखाएंगे। बोले अरे जाना है, थोड़ा नेटवर्क बनता है, वरना खबर नहीं देंगे ये है। तो बड़ा ज़िद करते हैं, तो वो फिर भी कहते हैं कि नहीं जाना है। पर रंजन झा कहते हैं अरे मैं बाद में मना लूँगा उदय सर को, जाना है। उन्होंने ख़ासतौर पे मेरे लिए सीट भी रखी हुई है, और बाकी और चूँकि जर्नलिस्ट सिर्फ चार ही जा रहे थे, संजीव, अंजू और रंजन और गोपाल दादा। तो वो उदय शंकर लास्ट तक मना करते रहे, पर वो माने नहीं। अब उसके बाद वो कहते हैं हमें कैमरामैन चाहिए। सुबह सुबह रंजन झा दफ्तर पहुंचते हैं और दफ्तर पहुंचने के बाद वो कैमरामैन मांगते हैं। तो अब यहाँ पे देखिए मौत कैसे कैसे किसके हिस्से में आती है। एक हमारे यहाँ सुमन थी, पहले उनका था कि उनको जाना, फिर उन्होंने कहा कि नहीं आज मुझे दोपहर में कुछ काम है, तुम शाम से पहले लौटोगे नहीं, मैं नहीं जाऊँगी। फिर एक मन्नू बख्शी हुआ करते थे, हालांकि वो अब दुनिया में नहीं है, उनकी बीमारी की वजह से डेथ हो गई, उनका नाम आया। उनकी मदर चंडीगढ़ से आ रही थी, उन्होंने कहा मुझे रेलवे स्टेशन जाना है उनको पिक करने के लिए, तो मैं नहीं जा पाऊँगा। एक मेरा सबसे ख़ास कैमरामैन जो हमेशा मेरे शूट पे होता है, आपने उसका साइन ऑफ सुना होगा, विनोद शिकारपुरी, कैमरामैन विनोद शिकारपुरी के साथ शम्स ताहिर खान। तो वो विनोद कुमार का नाम आता है और वो हर चीज़ में कभी मना किसी को नहीं करता है, वो बोलता चलो दादा चलेंगे। फिर अचानक ये होता है कि उसको पार्लियामेंट में उसका कुछ पास या वो रिन्यू कराना था और वहाँ जाना था, तो बोला अरे आज ही का दिन है, वो मैं नहीं जा पाऊँगा। फिर एक अजय कैमरा था जो ए, हम लोगों के साथ का था, मतलब उस वक्त बहुत जूनियर था, तो हुआ कि तू चल।
वो भी लगभग तैयार था। तभी अचानक गोपाल बिष्ट, जो गोपाल दादा जिनको हम कहते हैं, वो ऑफिस में घुसते हैं और उसके बाद उनकी शिफ्ट थी उस दिन दस नौ बजे से, तो वो घर से कुछ खा कर आए थे। उन्होंने कहा यार कैंटीन में खा लेते हैं कुछ, तो खा रहे थे। तब तक उन्होंने कहा कि ऐसे ऐसे जाना है, तो उन्होंने कहा मुझे ले चलो, मैं चलूँगा। तो उसने कहा, रंजन ने कहा कि चलो दादा, तो उन्होंने कहा कि चलो यार कुछ खा तो लूँ, पता नहीं फिर मिले ना मिले। ये देखिए लाइव, और वाकई फिर नहीं मिला। तो चार पांच कैमरामैन को कहा गया जाने के लिए, हर एक ने किसी न किसी वजह से नहीं जा पाया, और जिसको नहीं जाना था उस गोपाल बिष्ट, उस गोपाल दादा अचानक आते हैं और अचानक तैयार होते हैं और अचानक जाते हैं, और वो आखिरी फ्लाइट होती है। तो वो चूँकि जब ये लोग गए थे तो वहाँ पे कानपुर में इनको पहुँचना था, लेकिन कानपुर से पहले ही मौसम ख़राब था, टेन सीटर वैसी, तो मौसम ख़राब में वो प्लेन फंस गया और गिर गया, जिसमें आठ के आठ लोग मारे गए थे, जिसमें हमारे रंजन, गोपाल दादा और बाकी जो चार जर्नलिस्ट और वो लोग। तो एक ये था। और एक मैंगलोर का प्लेन क्रैश आपको याद होगा, मैंगलोर का प्लेन क्रैश भी अजीब हादसा वो ये था कि ये दुबई से आ रहा था और दुबई से मैंगलोर आना था, सब कुछ टाइम पे था ये। अच्छा, ये भी एक अजीब हादसा है कि आप आसमान का भी आपको बता दिया, मौसम ख़राब है, बीच में गिर गया, ये रनवे पे आ गया, लेकिन पायलट के बारे में जो रिपोर्ट आती है कि शायद उसकी थोड़ी सी आंख झपक गई। तो रनवे का जो हर एक होता है, जो टच ग्राउंड होता है, जहाँ पे आप जब प्लेन टच होता है तो पहला पहिया जहाँ पे टच करता है उसको कहते हैं टच ग्राउंड। अगर उसका थोड़ा सा आगे पीछे तो हो सकता है, पाँच दस पचास मीटर आगे पीछे, लेकिन इससे ज़्यादा होगा तो फिर गड़बड़ हो जाता है। तो वो उसने टच ग्राउंड बहुत आगे जाके टच किया, और वहाँ का रनवे है छोटा मैंगलोर का, क्योंकि उसकी वजह है कि उसके तीन तरफ खाई है, बहुत गहरी खाई है, साढ़े तीन सौ फीट तक की खाई है, मैंने तो देखा भी है। तो जहाँ पे उसको पहला टच करना था इधर टच ग्राउंड पे, उससे बहुत आगे जाके किया, और इसलिए जब उसने बहुत आगे किया तो जहाँ पे उसको ब्रेक भी मारना था, वो ब्रेक मारते मारते भी वो जाके प्लेन खाई में गिर गई। और उसमें करीब एक सौ अट्ठाईस, एक सौ साठ लोग थे, सिर्फ आठ बच पाए थे, एक सौ बावन लोग मारे गए थे, जिसमें क्रू मेंबर भी थे। तो ये पहला हादसा था जो रनवे पे आगे प्लेन लैंड किया और उसके बाद वो कंट्रोल नहीं कर पाया, प्लेन को रोक नहीं पाया और नीचे गिर गया। वैसे कहते हैं कि दुनिया में कहीं भी जो ये रनवे की जब मैं आपको बात बता रहा हूँ, एक रनवे आइडियली छः हज़ार फीट लंबा होना चाहिए और उससे कम हो तो फिर रिस्की होता है। बट कई दुनिया में ऐसे रनवे हैं जो थोड़े से इस स्टैंडर्ड से थोड़े कम हैं, लेकिन वहाँ पे फिर यही कि कितने वज़न का प्लेन उतर सकता है, नहीं उतर सकता है। लेकिन ये मैंगलोर का केस ऐसा था कि इसमें रनवे जो है वो पायलट की वजह से थोड़ा आगे उसने टच किया और ये हादसा हुआ। तो ये तीन ऐसे थे जिसके बारे में मतलब शायद मेरे ज़हन जहन में भी वो हमेशा बसा रहता है और मैं इसलिए ट्रैवल करने से भी डरता हूँ। तो मुझे लगता है कि आज मैंने आप लोगों से कोई, मैंने सोचा था कि आप आज सवाल जवाब नहीं सब कल करेंगे, और इसीलिए मैं आज जगह भी मैंने बदली कि थोड़ा सा कंसंट्रेशन के साथ, क्योंकि बहुत सारी बातें थी तो आपको याद करके बताऊँ तो बताया। लेकिन अगर इसमें फिर भी आपको कुछ लगता होगा तो आप ज़रूर मुझे आगे बताइएगा, तो मैं और भी कुछ बताऊँगा।
सर इसमें कुछ सवाल, आज सवाल नहीं है, बेसिकली लोगों ने सिर्फ ये बोला है कि ये जो कहानी है,
लोगों को कहानी एक लगी कैसी?
हाँ सर इसमें बहुत से मोस्टली सबका यही जवाब है कि sir this story is real heart touching. और एक ही हमारे मोहम्मद बासित आलम है, उन्होंने बोला है धीरज है, वो बोलना इंसान में सबसे बड़ी इंसानियत होती है, फिर भगवान किसी किस्मत का खेल है।
हम्म।
उसके अलावा सर एक अमोलेश शुक्रा है, सर आ, आप कभी सऊदी गए हैं? अगर आप गए हैं तो फिर उस टाइम पे कैसा लगा था सऊदी एयरलाइंस की फ़्लाइट में बैठते हुए? सर यश त्रिपाठी हैं, उन्होंने बोला ये कहानियाँ सुनने लायक हैं, मगर कुछ लोग नेताओं के फर्जी डिबेट को ज़्यादा तरजीह देते हैं, लेकिन फिर भी ये कहानियाँ सुन के एक अलग ही जोन मिल जाता है।
हम्म। पीछे से आसिम जो है वो मुझे आप सबका एक एक करके जो रिएक्शन है या आपने जो कुछ भेजा है, बहुत सारे नाम हैं, मैं ज़ाहिर सी बात है सारे नाम एक साथ नहीं ले पाऊँगा तो इसलिए मैं किसी का नहीं लेता हूँ, लेकिन जो भी आप आसिम मुझे पीछे से बता रहा है उससे एक चीज़ एहसास होता है कि शायद हम लोगों में और आप में कोई फ़र्क है नहीं, हम सब बेसिकली हैं इंसान, इमोशन से भरपूर। अगर हमें दुख होता है तो आपको भी दुख होता है, हम खुश होते हैं तो आप भी खुश होते हैं। तो कुल मिला के ये जो बाकी चीज़ें नफ़रत और सियासत है ना, ये उन लोगों के लिए ठीक है जो करते हैं, बट मुझे खुशी इस बात की होती है कि आप लोगों की जो सोच, आप लोग जो लिख के भेज रहे हैं, हम लोग भी उसी सोच के लायक हैं, हम भी वही सोचते हैं। अगर ऐसा होता तो हमें भी अफसोस होता, हमारे भी आँसू निकलते हैं। तो यही ज़िंदगी होनी चाहिए। बट मेरी कोशिश ये होगी कि मैं ऐसी कहानियाँ, चूँकि मैं इन सबको, अब मेरी कोशिश सिर्फ ये नहीं, ये होगी कि वो वही चीज़ें जो मैंने खुद देखी हैं, जिसको मैंने कवर किया है, जो जिसको मैंने फील किया है, जहाँ पे मैं रहा हूँ, मैं आपसे सिर्फ वो शेयर करूँ। दूसरी कहानी सुनाकर कहानी वो बिल्कुल नहीं। मैं आप लोगों से शेयर वही करूँगा जो मैंने मतलब अपने पूरे जर्नलिज्म के करियर में जो जो चीज़ें की हैं, और ऐसी सैकड़ों हज़ारों चीज़ें हैं, तो मैं ज़रूर आपसे शेयर करूँगा। कोशिश करूँगा कि जो बहुत सारी चीज़ें जो याद नहीं है, मैं आप लोगों के लिए ख़ासतौर पे दोबारा फिर उसमें जाऊँगा और उसको याद करूँगा और मैं सारी कहानी आपको करूँगा। और ये देखिए, ये दीपक पहुँच गया है यहाँ पे फ़ौरन। तो अगर ईमानदारी से आप लोगों को कहानी अच्छी लगी और आपको लगा है कि हाँ ये सारी चीज़ें शेयर करनी चाहिए, तो मुझे खुशी होगी। आप सब्सक्राइब करें या ना करें तब भी खुशी होगी, लेकिन हाँ अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये सुनें और सब्सक्राइब करें तो मुझे ज़्यादा खुशी होगी। और वो खुशी इसलिए होगी ताकि इन लोगों की मेहनत कामयाब रहे जो बेचारे लगातार रहते हैं कि लाइव सब नौ बजे करना है, लोग सवाल भेज रहे हैं, लोग इंतज़ार कर रहे हैं आपका, और ये सुबह से लगे रहते हैं आप लोगों के लिए, वीडियो अपलोड करते हैं, तमाम चीज़ें करते हैं। अगर मैं सच बताऊं, अभी मैंने एक आध दिन बहुत थक गया था, चूँकि यहाँ बहुत हेक्टिक होता है, मेरा सिर्फ crime tak नहीं बल्कि एक पूरा क्राइम है देश भर की जो क्राइम की खबरें होती हैं तो उस क्राइम ब्यूरो को देखता हूँ तो उसमें बहुत सारे काम होते हैं सुबह से रात तक, सो भी नहीं पाते, वो S M S WhatsApp phone बजता रहता है। देन दिल्ली आज तक है, देन वारदात शो डेली करना होता है, तो बहुत सारे काम होते हैं। तो कई बार होता है कि मैं कहता हूँ आज यार नौ बजे छोड़ दो, तो ये लोग बेचारे मुझे मजबूर करते हैं, फिर जोश दिलाते हैं कि नहीं नहीं सर नौ बजे लोग आपका वेट करने आइए। तो मैं हमेशा चाहूँगा कि आप लोगों के साथ बात करूँ, कहानियाँ सुनाऊँ, अपने एक्सपीरियंस बताऊँ, लेकिन इन लोगों को भी आप सुने। ये देखिए अब आपको लेके खड़ा, हालांकि मैं चाहूँगा कि कल से ये बिल्कुल ऐसे लेकर नहीं आए और मैं डांटूंगा, बट आप, आपके जानने वाले, आपके तमाम लोग सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और जो भी राय हो आपको, अगर आपके सुझाव हैं वो हमें ज़रूर मेल किया कीजिए और हम कोशिश करेंगे अपना मेल आईडी भी शेयर करें आप लोगों से। एक तो मेरा मेल आईडी है, अगर आप लोग जो भी करना चाहें मुझे खुशी होगी, direct Shams dot Khan, S H A M S Shams dot Khan K H N at Aaj Tak dot com, double A J T A K, तो शम्स डॉट खान एट आज तक डॉट कॉम। कोई भी अपने सुझाव, कोई भी चीज़ें, कोई भी सवाल आप ज़रूर करें। मैं कोशिश करूँगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सवालों का जवाब दूँ, उनके सुझावों को समझूँ और crime tak को और बेहतर करने के लिए जो भी आप के सुझाव हों उसे भी मानूँ। तो आज मुझे खुद अच्छा लगा बाईस, करीब बाईस साल पुरानी इस कहानी को याद करके दोबारा, और मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा। हालांकि इस मेरी कहानियों में आपको सिर्फ दर्द, गम, यही सारी चीज़ें मिलेंगी, क्योंकि क्राइम में मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, क्राइम में ना हंसने का कभी मौका मिलता है, ना खुशी बांटने का मौका मिलता है, ना फिर आ, कोई अच्छी अच्छी बातें सुनाने का मौका मिलता है। तो मजबूरी है मेरी, लेकिन क्या करूँ, आप लोगों से भी शेयर करना चाहूँगा ताकि मैं अकेले अपने तक कब तक रखूँ, तो आप लोगों से शेयर करूँगा, मुझे खुशी भी होगी। तो कल फिर मिलेंगे और फिर आपसे इसी तरीके पे बात करूँगा, लेकिन आपको फिर कह रहा हूँ, अगर आपको कुछ लगता है या कोई ऐसी स्टोरी है, शम्स डॉट खान एट आज तक डॉट कॉम पर आप मेल कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनके दोस्त, दोस्तों के दोस्त, रिश्तेदार, सबको बोलिए सब्सक्राइब।
और ये एक मुनीश देवगन है हमारा, ये भी इधर आओ मुनीश देवगन, तो मैं इसको ही बुलाता हूँ, आओ आओ तीनों आ जाओ, तुम भी इधर से आओ। ये ये मुनीश देवगन है, इस ये वारदात का कायदे से प्रोड्यूसर है, बहुत मेहनती है। और ये वारदात जो आप देखते हैं अभी से एक घंटा बाद आप देखेंगे, वो सारा प्रोडक्शन का काम, क्या म्यूज़िक लगेगा, क्या क्रोमा होगा, क्या बैकग्राउंड होगा, क्या सुपर स्लग होगा, क्या नाम होगा, इन सारी चीज़ों में दखल रखता है और बहुत मेहनती होनहार है, पंजाब से है। लेकिन crime tak में भी इसका फुल इंटरेस्ट है और इसीलिए लगातार कर, कहता रहता है और इसको बढ़ावा देने की कोशिश करता रहता है। तो इस तो मैं चाहता हूँ ये खुद ही आप लोगों से अपील करे, तो मुनीश देवगन की अपील का भी ख़ास ख्याल रखिएगा।
तमाम लोगों से
मुनीश,
ये सारा आशीर्वाद शम्स सर का ही है, लेकिन हम तमाम अपने सब्सक्राइबरों से, जो हमारी फैमिली है, कि आप, आपके दोस्त, दोस्तों के दोस्त, आपके रिश्तेदार, सब लोगों से आप कहिए कि आप सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत जल्द हम लोग पंद्रह अगस्त से पहले हम पंद्रह हज़ार का आंकड़ा आप ही की वजह से क्रॉस करेंगे।
अमित साहब एक सेकंड आइएगा।
शम्स सर के पास आपको ले चलते हैं वापस।
सर टॉपिक क्या है?
वारदात का आज
अच्छा हाँ, आज वारदात का टॉपिक क्या है? मैं आपको शुरू में बताया था आज प्लेन क्रैश क्यों बहुत सारे लोग शायद नहीं सुन पाए होंगे या बाद में आए होंगे कि आज मैं आपको ये अपनी ज़िंदगी के जो तीन प्लेन क्रैश मैंने कवर किए तो क्यों आज सुना रहा हूँ, आज वजह क्या है? क्योंकि हम लोगों को हमेशा कहा जाता है कि रीज़न क्या है इस स्टोरी को दिखाने के पीछे। तो ये दो दिन से इसराइल जो है वो फ़लस्तीन में ख़ासतौर पे गाज़ा पट्टी में एयर अटैक कर रहा है। मिग से जो जेट फाइटर है उनके और रॉकेट वॉकेट गिराया जा रहा है जिसमें रिहायशी है बस्तियों पे। उसकी वजह यह है कि इसराइल का कहना है कि वहाँ की जो आतंकवादी संगठन हमास है उसने इसराइल के आर्मी पे अटैक किया था तो वो उसका बदला ले रहा। तो आसमान से बम बरस रहे हैं इसराइल के ज़रिए फ़लस्तीन पे। तो वही मुझे लगा कि आसमान से प्लेन से जो बम बरस रहा है तो क्या कभी प्लेन खुद बम बन सकता है? और इसी का मैंने एग्जांपल देने के लिए आपको चरखी दादरी की कहानी सुनाई, क्योंकि आसमान में जब दो प्लेन टकराते हैं तो वो कायदे से बम ही बन जाते हैं, है ना? और एक में आग लगी, एक नीचे गिरा। तो आज वारदात जो है किस तरीके से इसराइल फ़लस्तीन पे एयर स्ट्राइक कर रहा है, वहाँ के ये सारे लाइव वीडियो, कैमरे का कमाल ये है कि कैमरा आजकल हर चीज़ दिखा देता है, चाहे वो जुर्म हो या जंग हो। तो जुर्म और जंग दोनों चीज़ें आप लाइव देखेंगे कैमरे की नज़र से। आज वारदात में ठीक है ग्यारह बजे, तो ज़रूर देखिएगा और वारदात के बारे में भी अपनी राय दीजिएगा, मुझे खुशी होगी। तो कल आपसे फिर मिलेंगे नौ बजे।
जाते जाते साढ़े।
और एक हाँ आपसे कल आपको साढ़े दस मैंने कहा था कि पाकिस्तान में कितने परमाणु बम हैं, क्या है, सुरक्षित है नहीं है। आज कैसे दाऊद इब्राहिम के मुन्ना ने पाकिस्तान को बेनकाब कर दिया, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि दाऊद इब्राहिम का मुन्ना, एक तो मुन्ना कौन है ये आपको साढ़े दस बजे पता चलेगा, पर उसने कैसे पाकिस्तान को बेनकाब कर दिया। अभी इमरान खान ने पीएम की कुर्सी संभाली नहीं है, बट उससे पहले ही अपने जो अंडरवर्ल्ड का डॉन है दाऊद इब्राहिम, उसका मुन्ना वो पाकिस्तान को पूरी तरह से बेनकाब करेगा साढ़े दस बजे। बहुत ही तेज़ तर्रार रिपोर्टर है मेरी टीम के, आपको एक बार मिलाया भी था, अरविंद ओझा, वो आपको ये पूरी कहानी सुनाएगा साढ़े दस बजे, तो सुनिएगा ज़रूर। और जैसे ही अरविंद ओझा हटेगा साढ़े दस से ग्यारह, ग्यारह बजे मैं आपको मिलूंगा फिर वारदात पे, क्राइम तक पर नहीं लेकिन वारदात पे। तो तब तक आप अच्छे रहिए, खुश रहिए और हम लोगों के लिए भी दुआ करते रहिए।